मैं दिन खोर के शिर्ख दो तीन मिनिट मैं बात करना चाहता हूँ आप जोर से सुनिएगा यह मेरी रिक्वेस है अब जो खुट भी चल रहा है देश में उसके बारे में बहुत लिड़र लोग अच्छे अच्छे भाशन दिये हैं लेकिन मैं आपके सामने मैं एक हमारी दिल के बाद जो आपके सामने रखना चाहता हूँ एक पूरे बातों प्रधान मंत्री माननी प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी और अमिद शाजी जानते हैं यह हकीकत है कि देश के अंदर चालीस परसं से ज्यादा लोगों को बड़ सब्केड नहीं है ना मोदी जी के बड़ सब्केड है ना केसियार साथ के है ना लाफ हो लोग, नाज बाबा, नाज साथ हुझी, नंगे साथ हुझी, सोब्लों को किसी का भी बड़ सर्केड नहीं है तिलिए उन लोगों को बड़ देते हैं तो बहा मंत्री जी यह बहुत अच्छी तरह से उन लोग जानते है लेकिन भाई, यह आपके सामने ऐलान करना चाहता हूँ और इस वकद हिंदुस्तान हमारा प्यारा देश एक बहुत बड़ा खत्रे में आ गई है सही में एक बहुत बड़ी साजिश हो रहा है यह साजिश अमिच्छा साब के साजिश नहीं है मोदी जी के साजिश नहीं है यह संग परवाम के साजिश है अमिच्छा साब एक अच्छे आदमी है नजिंद्र मोदी जी एक बहुत अच्छे भरे आदमी है लेकिन उन दोरों के पीछे एक बहुत बड़ा भूत है, एक शैतानी ताखत है, उसका नाम है संभ भरवार और आरेसेस यह अमिक्साहर और नरिंद्र मोरी साहर को केवल निमित है, उनके हाथ में गुड़िया है, एक दोरों गुड़िया को आरेसेस खेलाती है लोग जो अच्छा काम करना पी चाहते हैं, कोशिश भी करते हैं, आरेसेस और संभ भरवार पर अच्छे काम करने नहीं देगी नहीं संभ भरवड और अरेसेस का बहुत बड़ा खाव है, बहुत बड़ी उसक्यक्ति ऐसेस में दिल को पना देगी एक पुरानी हिंदी फिल्म गाना है मुहमत रभी शाब का सव साल पहले मुझे तुमसे प्यान का आज भी है और कांजी रहे लेकिन ये असलिपा देश लिए ये संग परवार को आरे सिसको समाजिक न्याय से नफरत है सव साल पहले इंसाफ से नफरत करते हैं आज भी और का भी करें आरे सिस और संग परवार के हाथ से देश के लिए कोई भी अच्छा का नहीं हो सकता है ये नामुम्कीन है ये बहुत बड़ी सैतानी काफ़ग है इल्वां का ये दिल की काम्रा है डिजायर है उनकी वांचा उनकी अश्या है उनकी जो खुद भी उनकी योजनाए है कि फूरा हिंदुस्तान को एक हिंदु राष्ट बनाएं जैसा के वो लोग नेपाल में कर लिये है नेपाल के बारे में कहा जाता है एकलो होता हिंदु राष्ट है दुनिया में इसी तरह से ओलो तो एलन कर दे जा रहे थे वो फ्मस sih जिस तरह से हम नेपाल हम्फोरा हिंदो हां हिंदु राष्ट बना गैं इसी तरह से हिंदुस्तान और राष्ट बनाएंगे है यह दिन राष्ट बनाने का पोश्चितgebaut ये एक्छोटा सा ख़दम था एक चोटा सा खोशिस को लोग कर रहे हैं जिस देश को फुरा हिंदुस्तान हिंदु राष्ट्रू बनाने के लिए मोदी साब को मालूम है अमिक साब को मालूम है कि देश के अंदर आधा से आधा लोगों को 40% 45% को उनको उनको खुद के बर्षट के नहीं उनके मामाद के बर्षट के कहां सबाएंगे लोग बहुत अच्छे तरह से जानते हैं फिर भी ऐसा क्यों एक प्रेत ने कर दिया कोश नहीं दे सकेंगे तो वह अप्लिकेशन के नीचे लास्ट रो में लास्ट राइन में दी बोलके लेटर लिखा जाता है उनका मतलब है मनी है उसका अर्थ ही यह है यह डाउट फूल सीटिजन है उसके बाद उसको डिटेंशन कैंप में विजाए जाता है वो रहेगा कोई और अप उसका ओन फ्रापरटी नहीं रहेगा वोट करने के हख नहीं रहेगा वो तो तेशसन ही नहीं रहेगा अगर दी लिखाया गया किसी को भी दी लिखाया नहीं जाएगा डी नहीं लगता किसी को भी आपको डगने का कोई ज़रूरत नहीं है ये तो अमिद सहाब का कहना है वाइदा है गुलाब नभी अजाज साब से बोल रहे हैं तो पार्लमेंट में ये तो मैं जानता हूँ ये बात नहीं जानता हूँ भाय और वहनों इतने आसान इसे वो लोग अपने ख़़म को पीछे क्यों ले लिए हैं वो लोग ये नाशी सिए ये बिल लगा के एक्ट बना के देश में पुरा संसस लेके जन संख्या कितने हैं वो गिनने का कोशिश करके कौन इसा है कौन सिख है कौन मुसलमा है कौन हिंदू है किसका मजब धर्म क्या है इसका डिटल्स लेने का कोशिश करें अगर किसी का डिटल्स नहीं है बढ़ सकते नहीं है तो उनको डी लिखेंगे आखरी बात यह बोल रहा हूं वो लों को बहुत अच्छी तरह से मालूम है अगर यह बिल वो लोग वापस भी ले लिए फिर भी देश खात्रे में हैं अगर यह किनों व्लाक एक्स जो कुछ भी है अगर वो लोग पीछे भी ले सकते हैं विट ग्रावी कर सकते हैं फिरी भी देश खात्रे में हैं क्योंकि इन लोंगा हिम्मत यह है एलेक्राणिक वोटी मेशें सिस्तमार करके फिरेल बात इस रिवारा हम पावर में आई यह हकुमत ने आई यह बोलगा अच्छिक हमारा जंग ले रहना करें इलेक्राणिक वोटी मेशें को वापस ले लेना है फेपर बालेट हमने होना करें इसाल जो पीछुनाब हुआ हो फेई इलेक्षिन नहीं है लोगों के चुनाब नहीं है उताओ इस सरक्तारी अनुएस लिगिन है अगर जब कर यह इनक्रानी ओट करेंशिन रहेगा फिर से फिर से रिप्टी कर यह वोट संथ कर लोटो शाष समरे बाइप हैंगे मैं इकानू रिका देंगे और यह कोशिश करेंदे देश के हर आदमी मैं हिंदू हूँ कोकर डिक्टल करने का जरूरत आज़ाद इसलिए हम सल्लमेफ्ट होगी जरूरत ज्ब करने चाहिए आज़िविक23 तरेत बार आज़ दाव नियानी इच्छी आज़िए आफनी अर्ची होँष में आपके सब्सेली Teali इंडीम mais? आज में आजाडी आजासर आभना के आजाग आजागेैं और स्पनागेैं आजासर प्रावस के पिंटन sic nut को शॉचा मैजा और शॉचा है करना है जंग करना है ताके आरस्स को और अभी इस देश को शासन करने का हुपमत करने को बहुत हम नहीं के अगर मोशतिया ना इना उसे जाएगा घोट्रा खानूना आएगा कुछ ना कुछ कर ये फिर से कोशिश कबता ही दे रहेगा हुपमत करना है उड़ों के दिल के यह जना है आरस्स की योजना है अनुशय साथ के नहीं अरस्स की योजना है तो हिंदुश्तान को बनाना का इसको हम ठोट के रखींगे अगर इसाई, शिद आख, मुसमन, हिंदूरोग, घोड़ोग, खाइवरोग इसथा हो जाएंगे तो वो प्रेम के भागा हो सकता हम, भीस लिः वगाग, आधिसरों को हम, साच्परिन भाइटने, मनी रेंदे, मोठनी देंदे, ये होगे हमाति असरे काम लावी, ये होगे हमारे असरे काम लावी, इसके ये हम आप से ठयादी करेंगी, और्शक लिए अजली, अभीस अमनि प्य तुझाद वन्टिफोर में चुनाव होने को लागा है तुझाद देश के सारे बाइन लोगे सक्राफ़ कर लाएंगे और हम गो पार्लमन्ट में इनकी करेंगे पार्लमन्ट में